How to fix OnePlus 60 OTG Not Working Problem नमस्कार दोस्तों सुवागर आप सभी का तिकराज YouTube चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने OnePlus की रिवाइस में OTG Not Working Problems कैसे कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपका जो OTG हैं काम नहीं कर रहा हैं तो आप क्या solution कर सकते हैं कैसे आपका problem solve होगा यही मैं आपको इस वीडियो पर बताने वाला हूँ ठीक है लेकिन दोस्तों यहापर कोई device में जो है OTG बिल्कुल support नहीं करते हैं और कोई device में जो है OTG बिल्कुल अच्छे तरीके से support करते हैं ठीक है तो आपको दोस्तों पेले तो वही जानना बहुत जरूरी है कि आपके mobile पे OTG काम करते हैं तो उसके बाद भी दोस्तों अगर आपके mobile पे काम करते हैं OTG फिर भी काम नहीं हो रहा है तो आप इस वीडियो को देखे मैं आपको कुछ solution बताऊंगा जिसके मतल से आप अपने problem को solve कर सकते हैं वीडियो शुरू करने से पहले make sure चैनल को subscribe करते हुए bell icon को click करें अगर आप online पेसा कामाना चाहते हैं तो दोस्तों वीडियो description पर आपको link मिल जाएगा किसी भी problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके message कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पर सबसे पहले तो क्या करना है आपके जो OTG cable है उसको ही check करना है एक बार दोस्तों mobile को restart कीजिए mobile restart करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है OTG cable को check करना है कई से भी टूटा हुआ है या नहीं है और आपके mobile के लिए supported है या नहीं है ठीक है तो जब आप confirm कर लोगे यह original है आपके mobile पे support भी करते हैं और आप mobile को restart भी कर लोगे तो आपका problem solve हो जाएगा अगर इससे आपका काम बन जाता है जो ठीक है अगर आभी भी आपको problem आ रहा है तो दोस्तों आप mobile को safe mode पे reboot करें उसके लिए mobile के जो power button है उसको press and hold कीजिए power off के button पे 2 second क्लिक करके रखिए और ok कर दीजिए mobile safe mode पे reboot हो जाएगा जैसे mobile आपका safe mode पे reboot होगा आप दुबारा से OTG को connect करें और उसके बाद देखें दोस्तों आपका problem fix हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके से आप अपने OTG not working problem solve कर सकते हैं by any chance अभी भी आपको problem आ रहा है तो दोस्तों हो सकते हैं आपके OTG cable का pin खराब हो गया होगा या फिर आपके mobile पे जो pin है ठीक है जहां पे आप OTG को connect कर रहा है उसका जो pin है वो खराब हो चुका होगा ठीक है तो इसको confirm करने के लिए आप mobile को एक बड़ चार्ज करके देखे अगर चार्ज हो रहा है लेकिन आपका जो OTG है वही काम नहीं कर रहा है तो OTG cable को change कीज़े प्राब्लम सॉल्फ हो जागा लेकिन मान लीज़े चार्जिंग भी नहीं हो रहा है OTG cable भी काम नहीं कर रहा है तो आपके mobile के जो पीने वही देमेज है तो आपको simply किसी भी service center पर जाना है उनसे आपको advice लेना है वो आपका problem solve definitely कर देगा तो यह था दोस्तो solution OTG not rocking problem और दोस्तो लास्ट में मैं आपको एक option और बता रहता हो जो कि दोस्तो यहाँ पे है system पर ज करके रखिए इसके वज़े से भी कभी कभार problem आ जाते हैं तो दोस्तो यह था एक simple solution OTG not working problem के related उमेद करते हैं आपको यह video पसने होगा thanks for watching